गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम टेंथ क्लास की मैथ सब्जेक्ट चैप्टर आठ trigonometry यानी त्रिकोणमिति के बारे में अध्ययन करेंगे। त्रिकोणमिति तीन शब्दों से बना है, ट्राई, गोन और मेट्रॉन से। ट्राई का अर्थ है तीन, गोन का अर्थ है भुजा, ठीक है, मेट्रॉन का अर्थ है माप, यानी तीन भुजाओं की माप, यानी कि दैट इज ट्रायंगल, ठीक है। तीन भुजा किसमें होती हैं? ट्रायंगल में, तो उसको क्या बोलते हैं? trigonometry, trigonometry यानी त्रिकोणमिति बोलते हैं, ठीक है। तो जो त्रिकोणमिति है उसका अनुपात कैसे निकाला जाता है, तो वो याद रखना है आपने, ठीक है। नहीं क्या कि एक समकोण त्रिभुज होगी, कोई राइट एंगल ट्रायंगल होगी, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज, राइट एंगल ट्रायंगल, और ये तो हो गया 90 का, और ये क्या हो गया आपके एक्यूट एंगल, क्या हो गए न्यून कोण, क्या हो गए न्यून कोण भाई, ठीक है। इन्हें क्या कहा जाता है? न्यून कोण यानी एक्यूट एंगल कहा जाता है, ठीक है। तो आपको पता है ये न्यून कोण यानी एक्यूट एंगल होते क्या हैं, नब्बे डिग्री से जो कम रहते हैं, यानी जीरो और नब्बे डिग्री के बीच के कोणों की माप को क्या है, न्यून कोण या एक्यूट एंगल कहा जाता है, ठीक है। तो कहता है कि याद रखना, तो कहते हैं कि एक्यूट एंगल के रेस्पेक्ट में, एक्यूट एंगल के रेस्पेक्ट में जो साइड्स का रेशियो होता है, साइड्स का रेशियो, उसको क्या बोलते हैं, कोणों का, कोणों का, कोणों का, कोणों का त्रिकोणमितीय अनुपात भाई, कोणों का त्रिकोणमितीय अनुपात भाई, ठीक है। तो त्रिकोणमितीय अनुपात कहा जाता है, it is ratio of the ratio of angle of a trigonometry, ठीक है। तो क्या कहते हैं, याद रखियो, क्या कहोगे, एक्यूट एंगल यानी न्यून कोण और क्या है साइड्स के रेशियो, तो the ratio of the angle with respect to acute angle, this is known as the ratio of angle of a trigonometry, ठीक है नी। तो इसको याद करना है। तो देखो सबसे पहले हमने आगे पढ़ा था कि trigonometry में क्या है साइन, छोटे वर्डों में साइन, कोस और क्या है टेन, ठीक है। तो इनका अध्ययन करते हैं। तो साइन, ठीक है, याद है ये आपको साइन की स्पेलिंग भी, साइन या कोसाइन, ठीक है, या फिर क्या है टेंजेंट भाई, क्या है टेंजेंट। तो इनसे रिप्रेजेंट करते हैं, ये इनकी फुल फॉर्म है यानी पूरी है, और ये शॉर्ट फॉर्म है, छोटे रूप में ऐसे लिखे जाते हैं। तो एंगल के हिसाब से लिखेंगे साइन, कोस और टेंजेंट, ठीक है। साइन का वैसे अर्थ बताया, साइन जो है, साइन का जो अर्थ है वो बताया गया है जया या फिर जीवा भाई, जया या फिर क्या है जीवा, ठीक है, जया या फिर जीवा। और कहते हैं कि जो ये किससे लिया गया था, साइनस से लिया गया था, किससे लिया गया था, साइनस से भाई, ठीक है, साइनस। और हम यूज करते हैं साइन भाई आजकल, ठीक है। इसी प्रकार क्या है कोस यूज किया गया था, यानी कोस, तो कोस कोस क्या होता है, यानी क्या कहते हैं, कोटि जया भाई, क्या कहते हैं, कोटि जया, कोटि जय, यानी कि इसको भी कोसाइनस कहा जाता था, ठीक है, कोसाइनस, और आजकल हम कोस ही यूज करते हैं, याद रखिए इस बात को, ठीक है। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि हमें साइन और क्या है कोस को ही यूज करना है, अब तो इनका तो कोई मतलब है ही नहीं। इसी प्रकार टेंजेंट है यानी टेन है, ठीक है, दोनों के बेस पर है। और एक बात स्पेशली बताया गया है कि जो कोस है यानी कोसाइन है वो क्या है, पूरक है भाई, किसका पूरक है, वो साइन का, यानी है, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल है भाई ये, ठीक है। तो देखिए कैसे निकालते हैं इनकी, देखो अनुपात कैसे निकालते हैं, आइडेंटिटीज कैसे याद, आइडेंटिटी थोड़ी सी याद करनी पड़ेंगी आपने। कैसे, देखो भाई, कोई आपने क्या कर लिया, राइट एंगल ट्रायंगल ले ली, कोई राइट एंगल ट्रायंगल यानी समकोण त्रिभुज में जो एंगल, मान लो कि कोई ट्रायंगल ली तो सी कोई एंगल दे दिया, जो एंगल दिया जाए जिस एंगल के ऊपर मेजर उसके सामने जो भुजा होगी वो हमेशा आपकी क्या होती है, परपेंडिकुलर, यानी कि क्या है, हाइपोटेनियस, यानी कि कर्ण भाई, क्या है, हाइपोटेनियस। और जो बची हुई भुजा रहेगी वो क्या है आपकी बेस, आधार भाई, ठीक है। तो याद रखोगे कोई भी एंगल दिया गया है, जैसे कोई दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, देखिए ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल एट ए मान लो, तो क्या आ गया ए बी सी, तो क्या है बी एंगल दिया है, बी के सामने क्या है, बी के सामने ये क्या होगा, परपेंडिकुलर, क्या होगा परपेंडिकुलर यानी कि लंब, और ये क्या है आपका याद रखोगे हाइपोटेनियस यानी कि कर्ण, और ये क्या है बेस यानी आधार भाई, ठीक है। तो कोई भी एंगल हो तो उसके आधार पर आपने याद करना है। दूसरा देखिए, देखो कैसे याद करते हैं, देखो निकालो, देखो एक एक करके, जैसे आप मान लो कि कोई ये ट्रायंगल दे दी, ठीक है, ये समकोण त्रिभुज है, राइट एंगल ट्रायंगल है, एट बी मान लिया, तो क्या आ गया ए बी सी, एंगल दिया है आपका ए भाई, ठीक है, ये एंगल दिया है, तो क्या करोगे अब देखो, अब आपसे पूछा है कि साइन ए, ठीक है, साइन ए, अब देखो साइन ए कैसे ज्ञात करना है, ये तो आपका क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर यानी कि लंब माना जाएगा, ठीक है, याद रखना। और ये क्या हो जाएगा आपका हाइपोटेनियस, ये तो बड़ी है ही भुजा, बड़ी भुजा यानी कि उसको क्या बोलते हैं कर्ण भाई, ठीक है, क्या बोलते हैं कर्ण भाई। और ये जो बच गई ये क्या आ जाएगा बेस यानी कि आधार भाई। अब देखो देखने में यूँ लग रहा है कि ये लंब होना चाहिए था, ठीक है, लेकिन अपने से पूछा क्या गया कोस ए, या साइन ए या कोस ए या टेन ए, तो इसका मतलब ए के रेस्पेक्ट में चलाना है सारा का सारा, ठीक है। यदि इसी ट्रायंगल को हम क्या है कि इस प्रकार से पूछता, क्या पूछता अपने से कि भाई ये एंगल क्या है कि ए बी सी, ए ये एंगल है आपका। तो अब देखो, अब अगले ने पूछ लिया क्या साइन सी निकालना है, तो साइन सी अब ए नहीं पूछा उसने, तो साइन सी निकालना है तो एंगल देखा आपने, एंगल के बेस के ऊपर सी, सी के अपोजिट में बिल्कुल फ्रंट में कौन सा है, सामने देखो, तो सामने देखा तो आपने ये दिखाई दिया, तो ये क्या कहलाएगा, याद रखना परपेंडिकुलर यानी कि लंब, और ये बड़ी भुजा है तो ये क्या कहलाएगी, हाइपोटेनियस यानी कि कर्ण भाई, ठीक है। और जो नीचे रहेगी वो क्या है, बेस यानी कि आधार भाई, ठीक है। तो याद रखोगे इस चीज़ को, ठीक है नहीं, साइन सी हो या कोस सी हो या फिर क्या है टेंजेंट सी हो। तो अब आपको पता चल गया कि इस हिसाब से कैसे देखना है, ठीक है। अब फार्मूला याद करना है, एक छोटा सा आइडेंटिटी याद करनी है। देखो भाई, हम जनरली यूज़ करते हैं लाल बटे कक्का भाई, ठीक है, लाल बटे कक्का, ठीक है। देखो ये हिंदी मीडियम वालों के लिए है, एल से सीधा लंब बन गया भाई, ए से क्या बन गया, आधार बन गया भाई, एल से क्या बन गया, लंब बन गया भाई, ठीक है, के से क्या बन गया, कर्ण भाई, ठीक है, और दूसरे के से भी क्या बन गया, कर्ण भाई, ए से क्या बन गया, आधार भाई। इसका मतलब क्या हुआ, लंब बटे कर्ण, क्या आ जाएगा, लंब बटे कर्ण है, ठीक है, यानी कि लंब बटे कर्ण है, तो इसका मतलब क्या आ जाएगा, साइन थीटा भाई। तो साइन एंगल को भी मान लिया, साइन थीटा क्या आ जाएगा, लंब बटे कर्ण भाई, ठीक है। दूसरा, दूसरा क्या आ जाएगा, दूसरा देखो, दूसरा क्या है, अब वो याद करना, आधार बटे कर्ण भाई, तो उसको क्या बोलते हैं, कोस थीटा भाई, तो क्या आ जाएगा, आधार बटे कर्ण भाई। और क्या आ गया, टेंजेंट थीटा, वैसे क्या है, साइन बटे कॉस कर देते तो सीधा ही आ जाता, तो वैसे लंब बटे आधार भाई, क्या है, लंब बटे आधार, ठीक है। तो इसके हिसाब से याद कर लिया। इंग्लिश मीडियम वाले जैसे क्या है, पंडित बद्री प्रसाद, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले भाई, क्या है, हर हर बोले, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। देखो पी से परपेंडिकुलर, बी से बेस, पी से परपेंडिकुलर, एच से हाइपोटेनियस, एच से हाइपोटेनियस, बी से क्या है, बेस। देखो परपेंडिकुलर अपॉन क्या है, हाइपोटेनियस, क्या आ जाएगा, साइन थीटा। चाहिए किसी तरीके से भी याद कर लेना, perpendicular upon hypotenuse, cos theta किसके बराबर आ जाएगा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, और क्या आ गया, टेन थीटा जो है वो किसके बराबर आ गया, परपेंडिकुलर अपॉन में बेस, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने याद करने हैं आइडेंटिटीज भाई, ठीक है, आइडेंटिटीज याद करनी है। तो देखो इन्हीं के बेस पर हम फार्मूला कैसे प्रिपेयर करते हैं, देखो याद करने हैं आपने। देखिए बात चल पड़ी, आपसे कोई पूछता है तो देखो एक ट्रायंगल ली, ट्रायंगल कैसी है, राइट एंगल ट्रायंगल। हमेशा याद रखना राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर ही trigonometry का अध्ययन किया गया, स्टडी किया गया है trigonometry में, ठीक है। तो राइट एंगल ट्रायंगल यानी कि समकोण त्रिभुज जरूर लेनी है। तो कोई भी एंगल है तो एक एंगल क्या होगा 90 का, बचे हुए क्या है एक्यूट एंगल यानी कि न्यून कोण कहलाएँगे। अब मान लो कि ए बी सी, तो उसने पूछा है कि देखो इसी में दोनों चीज़ पूछी हैं, मान लो कि साइन ए पूछ लिया, ठीक है। साइन ए कैसे निकालते हैं, अभी बताया था ए के सामने ये तो क्या कहलाएगा, ये तो क्या कहलाएगा, याद रखना है आपने। इसके सामने अब क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर, ये क्या हो जाएगा हाइपोटेनियस, और ये क्या हो जाएगा, देखो ये क्या हो जाएगा, अब याद रखना है बेस, ठीक है। यानी कि ये तो परपेंडिकुलर लंब हो गया, ये क्या हो गया कर्ण, और ये क्या हो गया आपका आधार भाई, ठीक है। तो अभी फार्मूला पढ़ा लाल बटे कक्का, या फिर क्या है कि पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले भाई, ठीक है। तो देखो लंब बटे कर्ण, तो साइन ए किसके बराबर होगा, लंब क्या है इसमें, परपेंडिकुलर क्या है, देखो बी सी, बी सी बटे में क्या आ जाएगा के, के क्या है कर्ण, यानी कि कर्ण क्या आ गया हाइपोटेनियस, यानी कि ए सी भाई, ठीक है। अब मान लो कि यही ट्रायंगल होती, यही ट्रायंगल सेम यूँ का यूँ होता, तो ए क्या है कि ए बी और क्या आता है सी, ठीक है। तो अब उसने पूछा था कि साइन सी बताइए, ठीक है। बी तो पूछा ही नहीं जा सकता क्योंकि ये तो क्या है परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो सी के सामने अब ये क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर भाई, सी के सामने क्या हो जाएगा परपेंडिकुलर यानी कि लंब, ठीक है। ये क्या हो जाएगा हाइपोटेनियस यानी कि कर्ण भाई, और ये क्या आ जाएगा यानी कि बेस यानी कि आधार भाई, ठीक है। तो साइन सी की वैल्यू अब क्या आ जाएगी, अब देखो लंब, लंब कौन सा आया अब देखो ए बी, ठीक है, बटे में अब कौन सा आ गया, देखो याद रखोगे कर्ण, कर्ण क्या आ गया ए सी यानी हाइपोटेनियस यानी कि ए सी। अब मान लो कि यहाँ से आपने कोस ए निकालना पड़ जाता तो क्या निकालते हैं कोस ए, आधार बटे कर्ण, आधार क्या है ए बी, ठीक है, और कर्ण क्या है ए सी। तो इसी प्रकार मान लो कि कोस सी निकलवाता, देखो दोनों में अलग है ना, तो याद रखना कोस सी निकलवाता तो अब क्या है देखो आधार, आधार अब क्या मान रखा है बी सी, क्या है बी सी, तो एंगल के रेस्पेक्ट में जरूर याद रखना बी सी बटे में कर्ण ए सी, ठीक है। इसी प्रकार टेंजेंट है भाई, टेंजेंट क्या आता है देखो लंब बटे आधार, लंब क्या है इसमें देखो ए बी और आधार क्या है बी सी। तो इस प्रकार आपने, ठीक है, तो आइडेंटिटीज याद कीजिए, कल आपको इसे क्वेश्चन करवाएँगे।